हेलो दोस्तों, आज का बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है जो कि सेकंड चैप्टर का है, वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत हैं, प्रिंसिपल ऑफ साइंटिफिक Management, जिसमें एक क्वेश्चन है टेलर द्वारा दिए गए वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांतों की व्याख्या करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अच्छा क्वेश्चन है, इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। टेलर के शब्दों में अगर मैं बात करूं तो देखो, टेलर जो था एक प्रबंध का जनक, मतलब वैज्ञानिक प्रबंध का जनक माना जाता है इसको। आपके लिए एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है एमसीक्यूज में, ठीक है, या फिर वेरी शॉर्ट में भी आ सकता है। और इनके शब्द क्या थे? वैज्ञानिक प्रबंध यह जानने की कला है कि आप श्रमिकों से क्या कराना चाहते हैं और फिर यह देखने, यह देखना है कि वे उसको सर्वोत्तम ढंग से यानी सही ढंग से कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, सही ढंग से कर रहा है, कम से कम लागत में अच्छा खासा प्रोडक्शन दे पा रहा है कि नहीं दे पा रहा है। यह था टेलर का शब्द। यानी टेलर के शब्दों में अगर देखा जाए, आपके सामने ये देखिए लिखा हुआ है, ठीक है, ये लिखा हुआ है कि वैज्ञानिक प्रबंध यह जानने की कला है कि आप श्रमिकों से क्या कराना चाहते हैं और फिर यह देखना है कि वे उसको सर्वोत्तम ढंग से एवं कम से कम लागत पर करें, मतलब कम से कम लागत पर कर पाता है कि नहीं, मतलब ये सारी चीजें जानने की कला है, वैज्ञानिक प्रबंध जानने की कला, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो ये खुद यानी कि टेलर जी खुद एक बेथलेहम स्टील कंपनी थी जिसमें टेलर खुद कार्य करते थे और ये कहे कि मैं वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत को लागू करने के बाद उत्पादन में तीन गुना वृद्धि किया, ठीक है। इस प्रकार मैं बात करूं तो कहा जा सकता है टेलर के अनुसार वैज्ञानिक प्रबंध इस विश्वास पर आधारित है कि दोनों का हित समान होता है, कर्मचारी और की समृद्धि के बिना प्रबंधक की समृद्धि और इसके विपरीत मतलब प्रबंधक की समृद्धि जो है पॉसिबल नहीं। यानी कि एक बात बताओ, सिंपल सी बात है, आपकी कंपनी में अगर एक तरफ कर्मचारी जो काम करते हैं और एक तरफ प्रबंधक है यानी जो ऑनर होगा, अगर कर्मचारी का रिलेशन प्रबंधक के रिलेशन से अच्छा नहीं होगा तो क्या बिजनेस डेवलप हो सकता है? पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। कर्मचारी सही से काम ही नहीं करेगा। लेकिन अगर दोनों का रिलेशन बहुत अच्छा होता है तो काम अच्छा खासा करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि कर्मचारी से कर्मचारी के विकास से प्रबंधक का विकास है और प्रबंधक के विकास से कर्मचारी का विकास है। इसका मतलब दोनों के विकास में ही कम, मतलब प्रबंध जो है बेहतर चल पाएगा। वही चीज कह रहा है कि टेलर के अनुसार वैज्ञानिक प्रबंध इस दृढ़ विश्वास पर आधारित है कि दोनों का हित समान है, कर्मचारियों की समृद्धि के बिना प्रबंधकों की समृद्धि और प्रबंधकों की समृद्धि के बिना श्रमिकों की समृद्धि भी अधिक समय तक नहीं रह सकती है, ठीक है। ये चीज ध्यान दीजिएगा। आई होप टेलर के बारे में, के शब्दों के बारे में आपको समझ गए होंगे कि टेलर का मतलब क्या था। इन्होंने पांच पॉइंट्स इन्होंने दिए, बहुत सारे पॉइंट्स हैं, तो बेसिक पांच पॉइंट्स है। टेलर के टोटल चौदह सिद्धांत हैं, टेलर के टोटल चौदह सिद्धांत हैं, लेकिन जिसमें जो पांच पॉइंट जो मैं आपके सामने दे रहा हूं ये आपके सामने पांच पॉइंट हैं। पहला क्या है? समस्याओं को परिभाषित करना। पहला, किसी भी जो समस्याओं को परिभाषित करना मतलब जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी उसमें मतलब कमियां हैं या जो भी मतलब हाँ जो भी कमियां उमियां जो भी दिख रही हैं उनको सही ढंग से परिभाषित कौन करेगा?
कर्मचारी प्रबंधक को बताएगा, तब प्रबंधक जानेगा और उसका निवारण करेगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या है, वैकल्पिक समाधानों का विकास करना। अच्छा है, वैकल्पिक समाधान मतलब आपने सुना होगा अल्टरनेटिव सो मतलब अल्टरनेटिव स्ट्रेटजी। इसका मतलब क्या है कि भाई हमारे पास जैसे मैंने किसी काम करने के लिए स्ट्रेटजी बनाई, अब उसका <coughs> आई एम सॉरी, उसका स्ट्रेटजी, उसका अल्टरनेटिव भी हमें रखना होगा। मान लो स्ट्रेटजी काम नहीं करेगी मैं दूसरा लगा देंगे। अल्टरनेटिव बनाते भी ये भी देखने के लिए भाई दोनों में से हमारे लिए सस्ता कौन पड़ रहा है, हम उसका यूज करेंगे। तो इसलिए वैकल्पिक संसाधनों का विकास करना बहुत जरूरी है, ठीक है। उसके बाद परिणामों का पूर्वानुमान लगाना, यानी जो हमारे परिणाम यानी जो हमारे रिजल्ट्स हैं उनकी फॉरकास्टिंग करना, यानी उनका पूर्वानुमान लगाना कि उनके बारे में जानना कि भाई कितना क्या रिजल्ट आ सकता है उसका। ये सारी चीजें जानकारी की हम क्या-क्या करेंगे तो रिजल्ट, भाई अगर मैं अपना वैकल्पिक सोर्स वाला स्ट्रेटजी यानी वैकल्पिक हमारा स्ट्रेटजी अगर बना हुआ है तो हम ये जान सकते हैं कि अच्छा अगर ये वाला काम नहीं करे तो मैं ये वाला लगाऊँगा, हमारा वहाँ तक हम पहुँच सकते हैं। तो अपना एक टारगेट बना लेते हैं। भाई कोई भी Management क्या है भाई, हमारा गोल ओरिएंटेड मतलब ऑलरेडी मतलब हमारा गोल निर्धारित होता है कि मैं वहाँ तक पहुँचना है, फिर उसके अकॉर्डिंग मैं स्ट्रेटजी बनाते हैं। तो जो स्ट्रेटजी बनाए हैं वो स्ट्रेटजी हमारा क्या, एक अल्टरनेटिव स्ट्रेटजी, वो स्ट्रेटजी, उसके तहत हम रिजल्ट क्या पा सकते हैं, यही तो हम पूर्वानुमान लगाते हैं। पूर्वानुमान मतलब पहले ही अनुमान लगा लेना, दैट्स कॉल्ड द पूर्वानुमान लगाना, ठीक है। उसके बाद आता है प्रगति का मापन, भाई कितना ग्रोथ हुआ वो भी तो हम देखेंगे, हमारा मतलब बढ़ रहा है कि घट रहा है, सब जानकारियाँ, तो प्रगति का मापन हो गया और परिणाम निकालना नहीं रिजल्ट निकालना, लास्ट में हम ये भी देखते हैं ना। तो ये सारी चीजें ये टेलर के शब्दों में आती है, यानी जब वैज्ञानिक तरह से यानी साइंटिफिक तरीके से जब Management किया जाता है तो इन सारी चीजों को देखा जाता है, यानी कि रूल्स एंड रेगुलेशन से काम करना। अच्छा, एक आता है अंगूठा टेक नियम। ये अंगूठा टेक नियम क्या होता है? तो भैया अंगूठा टेक नियम जो होता है, उंगली को ध्यान मत दीजिएगा, आई एम वेरी सॉरी। जो अंगूठा टेक का नियम जो होता है, इसका मतलब बिना किसी रूल्स एंड रेगुलेशन के भाई आए, जैसे एक आपने देखा होगा कि जो गाँव में लोग मजदूरों से काम कराते हैं, ओए इसको काम करो, और जबरदस्ती मतलब प्रेशराइज करके काम करते हैं बिना किसी रिलेशन के, तुम नहीं आओ मैं दूसरा ले आऊँगा जाओ। तो ये चीजें मतलब अंगूठा टेक में आती हैं, भाई जो मजबूरी जिनका है वो करेंगे नहीं तो निकल लेंगे। तो जहाँ सही ढंग से Management और कर्मचारी मतलब जो श्रमिक है दोनों का लगाव अच्छा होता है, वहाँ बहुत अच्छा काम होता है, ऐसा टेलर जी का कहना है, ठीक है। जो साइंटिफिक तरीके से, यानी देखिए दो चीजें होती हैं, व्यवहार सही ढंग से बनाइए, इसका मतलब ये नहीं कि जो कर्मचारी हैं सर के ऊपर चढ़ के नाचे अपने हिसाब से, ऐसा नहीं। कोऑर्डिनेशन भी हो, ठीक है, और डायरेक्टिंग भी हो और कंट्रोलिंग भी हो, तीनों होना चाहिए, ठीक है। पॉइंट आता है देखिए, और उसके बाद इसके कुछ और मेन पॉइंट्स है जिसमें विज्ञान पद्धति, अच्छा विज्ञान पद्धति में कुछ पॉइंट्स हम आपके सामने ये देखो दे दिए हैं, इन पॉइंट्स को आपको ध्यान देना है, जैसे समन्वय, सहयोग, वैज्ञानिक चयन और शैक्षणिक रूप से प्रशिक्षित, शैक्षणिक रूप से प्रशिक्षित। भाई समन्वय होना चाहिए, सहयोग होना चाहिए और वैज्ञानिक तरीके से चयन, यानी उसके बारे में जाँच परख के चयन करना चाहिए और शैक्षणिक रूप से प्रशिक्षित, यानी जिस काम के लिए हम उसको रख रहे हैं वो उस काम के बारे में अच्छे से नॉलेज रखता है कि नहीं, ये भी होना चाहिए, अच्छा नॉलेज रखना चाहिए। दूसरा पॉइंट क्या है हमारे पास, बुलेट पॉइंट्स क्या है, वैज्ञानिक प्रबंध की तकनीकी। भाई वैज्ञानिक प्रबंध की तकनीक भी होनी चाहिए हमारे पास की, जैसे मैंने इसके पहले तुमको कई सारी चीजें बताई, उन्हीं पॉइंट्स के अकॉर्डिंग कार्यात्मक फोर्समैनशिप होना चाहिए, फोरमैनशिप होना चाहिए, यानी और कार्य का प्रमापीकरण एवं सरलीकरण, यानी कि जो कार्य कर रहे हो उसके बारे में आप जानते हो, कितना किए हो, कितना बचा, ये सारी चीजें जानकारी होती हैं। बहुत लोग भाई काम किए होंगे, बहुत सारे कंपनियों में काम किए होंगे और जो काम किए होंगे उनसे किसी किसी के बहुत सारे लोगों के पप्पा भी काम कर रहे होंगे, तो उनसे पूछिएगा कि डेली का उनका अपना एक टारगेट होता है, वो काम वो करके और मतलब अपना रिपोर्ट सबमिट करके फिर आते हैं, यही चीजें बता रहा है। और कार्य पद्धति का अध्ययन, यानी जो आपने कार्य किया उसका अध्ययन करना, गति अध्ययन करना, किस स्पीड से चल रहा है, कितना दिन में खत्म होगा। थकान अध्ययन क्या होता है भैया, थकान अध्ययन ये होता है कि कोई व्यक्ति जब काम करता है ना तो एक समय के बाद वो थक जाता है, तो उसको थोड़ा रिलैक्सेशन होना चाहिए, थोड़ा आराम करेगा तो फिर वो अपने पुराने वाले जो ताकत के अनुसार फिर से काम करना शुरू करेगा। तो ये थकान अध्ययन भी होता है, ये साइंटिफिक में आता है। टेलर जी का कहना ये था कि भाई जब श्रमिक थक जाए थोड़ा सा आराम दो, दोबारा जब काम करेगा तो अपने पुरानी स्पीड के साथ काम करेगा। अब भाई कुछ श्रमिक ऐसे होते हैं भाई कि थकान तो उनको पूरा दिन लग जाता है, चले जाते हैं, गायब हो जाते हैं, इसके चक्कर में भी टाइम खराब करते हैं, तो वो अलग मैटर करता है। लेकिन जो उनका रूल्स एंड रेगुलेशन जो बताया गया है वो चीज है। उसके बाद विभेदात्मक पारिश्रमिक प्रणाली, तो भाई विभेदात्मक पारिश्रमिक प्रणाली आपके लिए होमवर्क है, आप इसको जान कर आइएगा, हमको बताइएगा। हालाँकि बहुत इजी पॉइंट्स है, आप थोड़ा दिमाग लगाइए भी समझ जाएँगे। इस हिसाब से हम जो बता रहे थे, सॉरी वीडियो मतलब पता नहीं से डिस्कनेक्ट हो गया था, फिर पॉइंट पे आते हैं। तो गति का अध्ययन, अब उसकी मतलब हमारे कार्य की मतलब क्वालिटी क्या है, स्पीड क्या है, कितना जल्दी चल रहा है, कितना टाइम लग रहा है, ये सारे पॉइंट्स हमें, तो हमारे उत्पादक मुद्राएँ, भाई हमारे पास कितना पैसा क्या क्या मतलब प्रोडक्शन के लिए कितना है, ये सारी चीजें मतलब है, पैसा कमी तो नहीं है, ये सारी चीजें देखी जाती हैं। प्रासंगिक चेष्टाएँ जैसे स्टोर तक जाने की मतलब जो भी आने जाने का जो कुछ भी, ये सारी चीजें वो हो गई। और उसके बाद अन्य उत्पादन मुद्राएँ, ये ये भी चीजें मतलब अन्य सॉरी अन्य उत्पादक मुद्रा, जो अन्य उत्पादक मुद्राएं मतलब और भी कुछ मतलब कुछ चीजें हैं जो अदर चीजें जो प्रोडक्शन करने के लिए, प्रोडक्शन में जो चीजें यूज होती हैं उस टाइप के मतलब जैसे करने में जो फ्यूल वगैरह, तो ये सारी चीजें उसमें है कि नहीं, तो ये सारी चीजें कमी है जो हमारा गति अध्ययन देखा जाता है। उसके बाद हमारे पास एफ डब्ल्यू टेलर से कुछ पॉइंट्स हैं, जरा इसको आप देख लीजिए, ठीक है, जो इनके पाँच पॉइंट्स जो मुख्य हैं। पहला है विज्ञान ना कि अंगूठा टेक शासन, यानी विज्ञान के तरीके से चलेगा, ना कि अंगूठा टेक यानी अपने मन से सारा काम नहीं कर देना। दूसरा पॉइंट क्या है, सहयोग ना कि टकराव, यानी जो Management और कर्मचारी हैं इन दोनों के बीच का सहयोग होना चाहिए, ना कि टकराव होना चाहिए। तीसरा, मानसिक क्रांति होनी चाहिए। मान, मानसिक क्रांति मतलब कि भाई देखो एक दूसरे के मन से संबंध हो, अगर उनको कोई प्रॉब्लम है तो वो भी उनकी प्रॉब्लम को समझे, अगर उनको कोई प्रॉब्लम है तो वो भी उनकी प्रॉब्लम समझे, दोनों को होना जरूरी होता है। तीसरा, सहयोग ना कि मतलब व्यक्तिवाद, भाई एक दूसरे का सहयोग होना चाहिए, ठीक है, किसी की बुराई नहीं होनी चाहिए, नहीं वो उनकी बुराई करो वो उनकी बुराई करो, महिलाओं वाला हरकत हो, ठीक है। उसके बाद उसके बाद अधिकतम कार्य क्षमता एवं श्रमिकों का विकास, भाई कोशिश ये करिए कि ज्यादा से ज्यादा कार्य क्षमता बढ़ाइए, और जब काम ज्यादा होगा तभी जैसे जब Management का विकास होगा तो श्रमिकों का भी विकास होगा। भाई इतना पॉइंट बहुत है इसके लिए, आप इसको एग्जाम में लिख सकते हैं। भाई ध्यान दीजिएगा, एग्जाम में लिखते समय आपको कुछ चीजों को बहुत ध्यान देना पड़ता है, बहुत अच्छी तरीके से आप लिखिए, बहुत समझदारी से लिखिए, तब आप बेहतर कर पाएंगे। और आपको जैसे मैंने पॉइंट वाइज दिया, कुछ ऐसे पॉइंट वाइज में आप अपने एग्जाम में लिखिएगा। जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगले एपिसोड में। जय हिंद।